दोस्तो आज की स्पीडियो में हम बात करने वाले हैं बरसात के मौसम में बच्चे की देखबाल कैसे करें इस पारे में क्योंकि दोस्तो जैसे जैसे बारिश आती है वैसे वैसे अपने साथ हजारों बीमारिया छूटे बच्चों के लिए लेकर आती है इस मौसम में बहुत से वैक्टिरिया वाइरस इस तरह की चीज़े बहुत ज़्यादा एक्टिव हो जाती है तो ऐसे में आपको बच्चे की केर कैसे करना है बच्चे को इन बिमारियों से कैसे बचाना है बच्चे को कैसा खान पान रखना है मालिश किस ओईल से करनी है और सब्सक्राइब जरूर कीजेगा बारिश के मौसम में एक्स्ट्रा केर की नीड इसलिए होती है दोस्तों क्योंकि जब बारिश होती है तो अच्छे से दूप नहीं आती है और साथ में बहुत से जो चुटे-चुटे कीडे मकोडे हैं वो इस मौसम में एक्टिव हो जाते हैं आपको बच्चे के जो कपड़े हैं वो प्रॉपर धूप में सुखाने हैं हो सकता है आपके वहां बारिश के मौसम में बहुत जादा धूप नहीं आती हो लेकिन कोशिश करें कि दिन में एक पार तो कम से कम बच्चे के कपड़ों को धूप दें चाया में बच्चे के कपड़ों को बिलकुल नहीं सुखाएं अब नेक्स्ट है साप सफाई तो साप सफाई में सबसे पहले आपको ध्यान रखना है बच्चा जो खाना खाता है उन चीजों का अगर आपका बच्चा बॉटल से फीड लेता है तो आपको बच्चे की बॉटल को प्रॉपर उबले होई पानी में स्टरलाइज करना है अगर आपका बच्चा आप solids लेने लगा है तो जो बच्चे का खाना है वो आपको fresh cooked food ही बच्चे को देना है बासा खाना नहीं देना है यानि कि अभी आपके बच्चे ने नहीं खाया तो एक गंटे बाद वो खाना आपको नहीं खिलाना है especially दो साथ से छोटे बच्चे को तो क्योंकि दोस्तो अगर आपने बच्चे के खाने को एक गंटे भी रख दिया तो ऐसे में बच्चे का खाना खराब होने का या फिर उस पे contamination होने का बहुत ज़्यादा डर रहता है क्योंकि अभी मौसम ही कुछ इस तरह का है दूसरी चीज दोस्तों आपको जो इसमें द है कटे हुए फल तो आप बच्चे को इस मौसम में बिलकुल भी अवॉइट करें इस्पेशली मार्केट के कटे हुए फल तो बिल्कुल नहीं दें क्योंकि इस मौसम में अगर आपने पंद्रा मिनिट के लिए भी कोई फल काटके रख दिया और फिर बच्चे को खिलाया तो ये भी दोस्तों कंटेमिनेट हो सकता है और इससे भी बच्चे का पेट खराब हो सकता है क्योंकि छोटे बच्चे की मिनिटी बहुत वीक होती है तो ऐसे में बच्चे की खाने का साप सफाई का हाईजीन का प्रॉपर दियान नहीं रखा चाता है तो बच्चे के बिमार ह सीर वाले भी फल हो सके तो इस मौसम में आप देना अवाइट करें नेक्स जो आपको इसके अंदर धियान रखना है वो है बच्ची की मसाज के लिए प्रॉपर ओयल आप यूज़ करें ऐसा तेल आप इस मौसम में यूज़ करें जो कि चिप चिपा ना हो ऐसा तेल दोस्तो क कोकोनट ओयल होता है इस मौसम में आप बच्ची की मसाज कोकोनट ओयल से करें इससे बच्चे को चिप चिप नहीं होगी और अगर आप इसके बाद बच्चे को बात देती हैं तब भी बच्चा इससे बिल्कुल भी चिप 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 फील नहीं करेगा घमूरिया या बार बार लग जाती है उससे भी आपके बच्चे क्या बच्चाप हो सकता है इसके अलावा दोस्तों कुछ चीजे और आपको ध्यान रखनी है वो है कि इस मौसम में बहुत जादा यूमिडिटी रहती है कभी कभी गर्मी होती है तो कभी बारिश के बार ठंड़क हो जाती है तो ऐसे में आपको सर्द गरम से भी बच्चे की तबिद खराब हो सकती है तो बच्चे को एकदम से कूलर या एसी में नहीं रखना है कूलर एसी में तो दोस्तों दो साल से छोटे बच्चे को क्या पांस साल से छोटे बच्चे को भी डायरेक्ट नहीं रखना चाहिए ले अगर आपके बहुत जादा humidity हो रही है तो बच्चे को indirect यानि की direct आप AC के सामने नहीं रखें और बच्चे के जो AC में अगर बच्चे को ले जा रही हैं, cooler में रख रही हैं तो एक layer कपड़ों की जादा रखें क्योंकि बच्चे को कभी तो ठंड लगेगी, कभी गर्मी लग जाते हैं, तो ऐसे में आपको जो आपकी floor है उसको भी everyday पहुचा लगाना है और दोस्तो उसमें भी नमक के पानी से लगाना है ताकि जो नीचे भी किस तरह के जो कीड़े मकोड़े या जम्स रहते हैं फर्ष पे और बच्चा को चोटा के खाता है तो उनसे भी बच्चे क रक्षा हो चके, साथ में दोस्तो बच्चे के toys को भी आपको अब sterilize करना है और आपकी जो bad sheet है उसको भी आपको अच्छे से wash करके हर अफते change करना है अगर आपका 5 साल से छोटा बच्चा है तो क्योंकि दोस्तो bad sheet भी इस मौसम में बहुत जादा कीड़े मकोड़ों का और इस तरह के contamination का डर रहता है तो bad sheet भी आपको जल्दी ही change कर लेनी चाहिए तो ये कुछ tips है दोस्तो जो बारिश के मौसम में आपको follow करने हैं बच्चे को बेमारियों से बचाना है और इस तरह की बहुत सी baby care videos के लिए मेरा channel subscribe कर लेना है यहां मैं इस तरह के बहुत से videos लात ही रहती हूँ अगर वीडियो अच्छा लगाओ तो वीडियो कर like कीजिएगा channel पर नए है तो channel को subscribe कीजिएगा मिलती हूँ बहुत जल्दी सी तरह के एक और नए वीडियो के साथ till then bye bye